दोस्तों दर्शकों के सबसे पसंदीदा टीवी शोज में शुमार होने वाला शो है कुंडली भागे जो कि आज से नहीं बलकि पिछले तीन सालों से दर्शकों का इंटर्टेनमेंट कर रहा है जिसमें प्रीता और करन लूथरा की जोड़ी तो शो का वो हिस्सा है जिन पे दर्शकों का प्यार कभी कम ही नहीं होता है इस जोड़ी की नोगजोग से लेकर इनका प्यार इन्हें दर्शकों की फैवरेट जोड़ियों में शुमार कर देता है लेकिन दोस्तों परदे पर करण लूथरा और प्रीता अरोडा के जोडी में नजर आने वाले शरद्धा और धीरश धूपर के इस ओन स्क्रीन प्यार से तो आज हर कोई वाकिव है पर क्या इन दोनों कलकारों के real life प्यार से वाकिफ हैं? और इनके love partners कौन हैं? क्या करते हैं? कैसे दिखते हैं? ये जानते हैं? शायद नहीं जानते होंगे इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इनी सबी सवालों के जवाब देने वाले हैं तो बने रही है वीडियो के एंड तक और साथ ही इन दोनों के लिए वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना भूलें श्रद्धा आरे और धीरजदूपर के ओन स्क्रीन प्यार से आज कोई भी अंजान नहीं है लेकिन अगर बात करें इन दोनों क लाकारों की रियल लाइफ प्यार के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं अभी नेता दीरजदूपर के बारे में जनका रियल लाइफ प्यार और कोई नहीं बलकि विन्य अरोडा हैं जी हाँ टीब इंडस्ट्री की मशूर अदाकारा विन्य अरोडा ही वो खुशनसीब है जिन्नोंने धीरश धूपर के दिल में बहुत खास जगा पाई है बात करें दोनों की लव स्टोरी की तो बता दें दोनों की मुलाकात शो मात पिता के चड़नों में स्वर्ग है से हुई थी जहां धीरश धूपर अंश के किरदार को परदे पर उतारते हुए नजर आये थे तो वहीं विन्नी अरोडा को गायतरी का किरदार निभाते हुए देखा गया था और इसी शो में काम करने के दौरान ही दोनों एक दूसरे के बेहत करीब आ गये थे जहां से दोनों ने एक दूसरे को डेट करना शुरू किया और करीब 7 सालों तक डेट करने के बाद आखर कार साल 2016 में दोनों एक दूसरे के साथ शादी के बंधन में बंध गए जिनके इस शादी को आज पूरे पांस साल हो चुके हैं और इन बीते पांस सालों में आज भी इनका प्यार पहले की तरह ही बरकरार है जो कि आप इन तस्वीरों के जरीए देख भी सकते हैं अब बात करें शो में प्रीता के किरदार में नजर आने वाली श्रद्धा आरिया के रियल लाइफ प्यार के बारे में तो आपको बता दे इनका प्यार और कोई नहीं बलकि राहुल है जी हाँ दिल्ली के नेवी आफिसर राहुली वो खुशनसीब शक्स हैं जिने श्रद्धा आरिया ने अपने सच्चे प्यार के साथ साथ हमसफर के रूप में भी चुना है और उनके साथ फेरे लेने का भी फैसला किया आपको बता दें यूँ तो राहुल से पहले भी श्रद्धा आरिया के जीवन में जयन्त रत्ती और आलम मक्कर आये थे पर श्रद्धा आरिया को अगर किसी में अपना हमसफर और सच्चा प्यार दिखा तो वो नेवी आफिसर राहुल ही है जो की काफी लंबे समय से इनके close friend रहे हैं जिनके बीच में दोस्ती के साथ हमेशा ही बेहद special bond रहा है तबी तो वो हमेशा ही इनकी छोटी छोटी बातों का खयाल रखते हैं और इने पलकों पर बिठा कर रखते हैं जिसकी बज़ा से श्रद्धार्या ने देर ना करते हुए अपने प्यार को हमसफर के रूप में चुना और शादी करके अपना घर भी बसा लिया तो दोस्तों आप धीरश धूपर और श्रद्धार्या के रियल लाइफ लव पार्टनर्स के बारे में क्या कहना चाहेंगे हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथी टीवी जगत से जुड़ी ऐसी ही और खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें